हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel the programming hub पे। और आज की इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ डीटीपी के अंतर्गत आने वाले एक सॉफ्टवेयर के बारे में जो कि है पेज। pagemaker एक बहुत ही यूज़फुल सॉफ्टवेयर है जिसका प्रयोग करके हम लोग बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। लाइक हम मैगजीन के पेजेस डिज़ाइन कर सकते हैं, हम क्वेश्चन पेपर्स सेट कर सकते हैं इसके माध्यम से। काफ़ी ज़्यादा ईजिली इसमें काम हो जाता है और इसमें हम विजिटिंग कार्ड्स बना सकते हैं। उसके अलावा हम इसके अंदर जो है विजिटिंग कार्ड के अलावा शादी के कार्ड्स को भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों में page maker यूज़ आ जाता है। pagemaker एक तरह से देखा जाए तो एडोबी कंपनी ने अभी बंद कर दिया है और उसकी जगह एक नया सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है, that's called in design. तो अगर आपके पास pagemaker सॉफ्टवेयर नहीं है देन आप उसे कहीं से इंतज़ाम कर सकते हैं, किसी भी दुकान से आप उसे कंप्यूटर दुकान से आप उसे ले सकते हैं या किसी कंप्यूटर इंस्टीट्यूट से भी आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो आप अपने कंप्यूटर में pagemaker डाल सकते हैं। अगर आप pagemaker सीख लेते हैं तो इन डिज़ाइन सॉफ्टवेयर सीखने में आपको काफ़ी ज़्यादा आसान। तो पहले मैं आपको प्रेफर करूँगा कि पहले आप pagemaker सीखिए, फिर उसके बाद में अगर आपको लगे कि आपको और अच्छे से सीखना और ज़्यादा बेहतर चीज़ें सीखनी है, आप इन डिज़ाइन सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको pagemaker बताऊँगा, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे photoshop की भी ट्रेनिंग दूंगा और उसके अलावा कॉरल ड्रॉ। ये तीनों चीज़ें जो है वो डिज़ाइनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। video में आ, बहुत चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, तो अंत तक बने रहिएगा। और video कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को subscribe भी करिएगा। चलिए तो अब मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ और सीधा आपको ले चलता हूँ pagemaker में। जैसे कि मेरे सिस्टम में pagemaker इंस्टॉल है तो मैंने यहाँ पर आपको आ, मैंने यहाँ पर आपको दिखाया pagemaker को ओपन कर। ओके, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पर मैंने pagemaker को ओपन कर लिया है। pagemaker ओपन होने के बाद में आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपके स्क्रीन पे होनी चाहिए और को बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए यहाँ पर ये टूल बॉक्स, ठीक है। ये टूल बॉक्स आपके स्क्रीन पर होना चाहिए क्योंकि इसी के अंदर सारे टूल्स आपको मिलेंगे जिनका यूज़ आप अपने पेज को डिज़ाइन करने में करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर होना चाहिए सबसे नीचे आपको कंट्रोल पैलेट, और ये कंट्रोल पैलेट आपके बड़े काम की। उसके अलावा होना चाहिए कलर का डायलॉग बॉक्स जो कि अभी मेरे में यहाँ शो नहीं कर रहा है। अगर आपको इसमें से कोई चीज़ शो नहीं हो रही है, जैसे ये थोड़ा देर के लिए मैंने इसको भी गायब कर दिया और टूल्स को भी हटा दें अगर, तो किसी चीज़ को हटाने के लिए या लाने के लिए हम कहाँ जाएंगे, उसके लिए हमें जाना होगा विंडोज़ के अंदर। मैं इसे जूम करके दिखा दे रहा हूँ। विंडोज़ के अंदर जाना है और उसके अंदर आपको देखो यहाँ लिखा है हाइड, मतलब हाइड टूल्स करते हैं ये जो टूल्स हैं वो आपके गायब हो जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ से टूल्स गायब हो गए एंड जैसे ही आप यहाँ पे शो टूल्स करेंगे वापस से टूल्स शो होने लगे। उसी प्रकार से यहाँ पे लिखा है शो कंट्रोल पैलेट के नीचे से मैंने यहाँ से गायब किया था, अभी ये शो होने लगा स्क्रीन पे। अगर मैं इसे यहाँ से डिलीट कर दूँ या विंडो से जाकर हाइड कंट्रोल पैलेट कर दूँ तो ये हाइड। फिर यहाँ लिखा है शो कलर्स, जिसको हमें कंट्रोल जे से भी हम कर सकते हैं इसको, तो ये कंट्रोल जे से कलर्स आ गए। ठीक है, तो I hope कि आपको ये इंटरफेस समझ में आया होगा कि हम कैसे इस इंटरफेस को अरेंज करेंगे। ठीक है, चलिए ये तो हो गई बात यहाँ तक की कि कलर्स को कैसे लाना है, कैसे टूल्स को गायब करना है, कैसे कंट्रोल पैलेट्स को लाने हैं, ये सारी चीज़ें। बट page maker के अंदर पेज ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और पेज अगर हम नहीं लाते तो फिर हम काम कहाँ। पेज को लाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है फाइल के अंदर, यहाँ से चुनना है आपको न्यू ऑप्शन एंड उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट सेटअप का एक डायलॉग मिलेगा। इस डॉक्यूमेंट सेटअप के डायलॉग पे आपको कुछ सेटिंग्स करनी है और आप पेज को आसानी से ले सकते हैं। सबसे पहले पेज का साइज आप सेट करेंगे। पेज का साइज़ जनरली मैं ए फोर रखता हूँ क्योंकि हमारे जो प्रिंटिंग साइज़ पेपर होते हैं उसका साइज़ ए फोर साइज़। उसके अलावा यहाँ पे ओरिएंटेशन को मैं टॉल रखूँगा अगर मुझे नब्बे पेज चाहिए, अगर आपको आ, ऐसे लैंडस्केप मोड में चाहिए सब आपको वाइड रख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर है ऑप्शन डबल साइडेड। जब भी आप पेज को लेंगे तो वो दो साइड्स में आएंगे, एक फ्रंट पेज और एक उसका बैक पेज आएगा, ऐसे करके आएंगे। बट ये तभी होगा जब नंबर ऑफ पेजेस एक से ज़्यादा हो। ठीक है, तो मैं नंबर ऑफ पेजेस यहाँ पर तीन रख रहा हूँ, जिससे कि यहाँ पर क्या होगा, मुझे ये डबल साइड का मतलब समझ में आएगा। यहाँ पर है मार्जिन, तो जब आपने ए फोर साइज पेज लिया है तो मार्जिन आप इसकी बाई डिफॉल्ट देख सकते हैं, inside outside top and bottom, मतलब left right top and bottom की ये बात कर रहा है कि कितनी मार्जिन हम पेज पे रखें। अभी तो फिलहाल मैं इसमें कोई चेंज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आगे थोड़ी से देर बाद चेंज ज़रूर करें। टारगेट आउटपुट रेजुलेशन जो है वो 300 डॉट पर इंच है, डीपीआई का मतलब होता है डॉट पर इंच। तो ये चीज़ भी हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं। आप फिलहाल थ्री थ्री हंड्रेड ही रहने देना। और कंपोज टू प्रिंटर कह रहा है कि कौन से प्रिंटर का यूज़ करेंगे जब आप ये बन जाएगा तो, तो जो भी आपको चूज़ करना है आप प्रिंटर चूज़ कर सकते हैं। मेरा ये पीडीएफ वाला ही सेलेक्ट है, इसको एज it is छोड़ देते हैं, इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, यहाँ पर जैसे ही हम ओके करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पर एक पेज आ गया। इस पेज में आप कुछ चीज़ें देख सकते हैं, जैसे आपको जो पेज मिला है वो बस ये ही वाला एरिया है, इतने ही दूर में आप इसको काम कर सकते हैं। यही आपका पेज है जो प्रिंट होगा। बाकी का जो एरिया है ये आपके वर्क के लिए है, आप यहाँ कोई चीज़ें बना सकते हैं और उसे अपने पेज पर शिफ्ट कर सकते हैं।
ओके, अब अगर मान लीजिए मैंने तीन पेज लिया था, मैं आपको एक बात ये भी दिखा दूँ फेसिंग पेज क्या होती है। जैसे यहाँ नीचे आप देखो अगर, तो नीचे आपको पेज नंबर शो हो रहे हैं वन टू एंड। तो जब वन पे हम, अभी फ़िलहाल हम कौन से पेज पर हैं, वन। जब हम पेज नंबर टू पे जाएंगे तो ये देख सकते हैं आप टू और थ्री दोनों एक साथ ही दिख रहे हैं, दैट्स कॉल्ड फेसिंग पेज। ठीक है, डबल साइड इनको बोल रहे हैं, डबल साइड दिखा रहे हैं। जैसे जब हम किसी कॉपी को खोलते हैं तो हमें दो पेज दिखते हैं ना, एक लेफ्ट में और एक राइट में। अगर हम कॉपी को बीच से ऐसे खोलेंगे तो दो पेज दिखेंगे, एक लेफ्ट में और एक राइट में। सेम यहाँ पर भी आपको दिख, ये पेज नंबर टू है और ये पेज नंबर थ्री है। ठीक है, तो कुछ ऐसा ही, और ये पेज नंबर वन है। ठीक है, तो आप अपने कॉपी के साथ इसको एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि ये पेज नंबर वन है और जब इसको हम पलटेंगे तो यहाँ पर पेज नंबर टू और पेज नंबर थ्री ही आएगा। तो ये चीज़ है। अगर आपको लगता है कि ऐसा आपको लेआउट नहीं चाहिए तो आप सिंपली इसमें कुछ चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे अभी बहुत सारी चेंजिंग करनी है अपने डॉक्यूमेंट, तो उसके लिए मैं फिर से जाता हूँ कहाँ पे, आ, तो उसके लिए मुझे जाना है फिर से फाइल के ऊपर। नया नहीं लेना है क्योंकि नया लेने से हम नए पेज इसमें चेंज करना है, तो हम सीधा जाएंगे नीचे डॉक्यूमेंट सेटअप के ऊपर। यहाँ पर डॉक्यूमेंट सेटअप पे जब जाएंगे तो आपको मिलेगा डॉक्यूमेंट सेटअप की का डायलॉग बॉक्स दोबारा से। यहाँ पे फेसिंग डबल साइड को मैंने ऐसे पर, और जो मार्जिन है उसको 0.5 से 0.5 then 0.5 and 0.5 and then 0.5, मतलब चारों साइड से मैंने 0.5 0.5 किया और डबल साइड को बंद, पेज जो था वो डबल साइड दिखा रहा था उसको मैंने बंद करके। अब आप देख सकते हैं कि आपका पेज नंबर वन ये रहा, पेज ये रहा और नंबर थ्री, तीनों सेपरेट हो चुके हैं। आई होप क्लियर है। चलिए अब कुछ चीज़ें और समझते हैं, जैसे ऊपर के प्रॉपर्टी बार को ऊपर ये जो प्रॉपर्टी बार है ये बता रहा है कि आप यहाँ से नया फाइल ले सकते हैं, तो वो हम फाइल के अंदर जाके भी ले सकते हैं और चाहें तो हम यही प्रॉपर्टी बार से इसे ले सकते हैं। उसके बाद ओपन, इसका यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, अगर पहले से हमने कोई डॉक्यूमेंट बनाया है page maker के अंदर उसे खोल सकते हैं। सेव, pagemaker में जो भी चीज़ें आप बना रहे हैं उसको आप सेव कर सकते हैं। प्रिंट, डायरेक्टली प्रिंटर पे जाकर आप इस पेज को प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद है फाइंड, किसी पर्टिकुलर वर्ड को खोजने के लिए, और यहाँ पर है कैरेक्टर स्पेस, मतलब दो लिखे हुए टेक्स्ट के बीच क्या स्पेसिंग रहेगी उसको सेटअप कर सकते हैं। ये इंक्रीज फॉन्ट साइज है जिसका शॉर्टकट हम लोग control shift greater than use करते हैं। एम एस वर्ड में हम जो यूज़ करते थे सेम वही शॉर्टकट यहाँ भी चलेगा, या यही ऑप्शन से हम फॉन्ट के साइज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, इसके इसका यूज़ करके डिक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर है स्पेलिंग एंड ग्रामर, जो कि एम एस वर्ड में आपने अच्छे से सीखा होगा। स्पेलिंग एंड ग्रामर का यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, ये पता लगा सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट में कोई स्पेलिंग या ग्रामेटिकल मिस्टेक्स तो नहीं है ना। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे फील एंड स्ट्रोक है, ये मैं जब आपको शेप बनाना बताऊंगा उस समय मैं बताऊंगा कि फील एंड स्ट्रोक क्या होता है। पैराग्राफ मार्किंग है, पैराग्राफ स्पेस के लिए है, उसके अलावा टैब सेटिंग्स के लिए है ये सारी चीज़ें। उसके अलावा बुलेट्स एंड नंबरिंग है, फिर यहाँ इंडेंट और आउटेंट आप सेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे कुछ नए पेज इंसर्ट करने के लिए आपको ऑप्शन दिए हैं, जो कि मैं यहाँ से भी कर सकता हूँ, लेआउट पे जाके इंसर्ट पेज, या फिर यहाँ से भी नए पेज इंसर्ट कर सकता हूँ। उसके आगे क्या है, उसके आगे आपको रिमूव पेज का ऑप्शन दिया है, मतलब आप अपने डॉक्यूमेंट से किसी पेज को हटा सकते हैं इस ऑप्शन का यूज़ करके। और ये जो ऑप्शन दिया है वो है फ्रेम ऑप्शन। फ्रेम ऑप्शन क्या है, जब मैं आपको फ्रेम पढ़ाऊंगा उस समय मैं बताऊंगा आपको फ्रेम ऑप्शन के बारे में। फिर उसके अलावा यहाँ पर क्या है, इस ऑप्शन को कहते हैं टेक्स्ट रैप, एक अलग चीज़ है। इसका काम होता है टेक्स्ट को लाइन ऑटोमेटिक चेंज कर देना। एंड then और भी कुछ ऑप्शंस है, जैसे ये पिक्चर पैलेट्स है, पिक्चर्स को खोलने के लिए, इंसर्ट करने के लिए। और यहाँ पर प्लेस है, प्लेस से आप पिक्चर इंसर्ट करते हैं अपने डॉक्यूमेंट के, ठीक है। उसके अलावा और क्या है, यहाँ पर आपको photoshop में जाने का ऑप्शन है, डायरेक्टली आप यहाँ से photoshop में जा सकते हैं। एच टी एम एल में एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को, पी डी एफ में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और ये तीन चार ऑप्शन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे आप अपने डॉक्यूमेंट के पेज साइज़ को जूम इन कर सकते हैं, इससे जूम आउट कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट पे ला के एक्चुअल साइज़ में फिट कर सकते हैं या पूरे पेज को फिट। जैसे अब मैं आपको इसका यूज़ करके दिखाता हूँ, मुझे ये दिखाना है तो मैंने इसका जूम इन साइज़ बढ़ाया, ये देख सकते हैं आप मैंने कितना जूम इन साइज़ बढ़ा दिया। अब इसको जूम आउट करेंगे और जूम इन करेंगे। अगर मुझे एक बार में इसको हंड्रेड परसेंट करना है देन एक्चुअल साइज़ में ला देंगे, और अगर इसको करते हैं फिट इन विंडो तो हमारा डॉक्यूमेंट जो है वो पूरे विंडो में फिट। आई होप आपको ऊपर की सभी चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आप रूलर देख सकते हैं, जिसका प्रयोग हम करते हैं चीज़ों को ऐसे अलाइन करने के लिए। जैसे अगर आपको किसी चीज़ को नाप के बनाना है तो आप ऐसे रूलर से पकड़ के गाइडलाइंस को ला सकते हैं, ठीक है। गाइडलाइंस को आप रूलर से पकड़ के ऐसे ला सकते हैं और पेज पे लगा सकते हैं। उसके अलावा लेफ्ट साइड से भी आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। लेफ्ट साइड से भी आप गाइडलाइंस को लाकर यहाँ सेट कर सकते हैं। इनका भी यूज़ मैं बताऊंगा आपको अच्छे से। चलिए एक ही बार में सारे गाइडलाइंस को हटाने हैं, देन आप चले जाइए यहाँ से एलिमेंट्स नहीं यूटिलिटीज सॉरी व्यू के अंदर एंड क्लियर रूलर गाइड्स, इसको कर दीजिए ओके। तो आई होप कि आपको ये पूरी तरीके से समझ में आ गया कि कैसे हम page maker के अंदर कोई नया पेज इंसर्ट करेंगे। ओके, चलिए तो अगला काम मैं आपको अगले video में बताऊंगा, तो उसके लिए आपको video देखनी होगी। चलिए तो मिलेंगे आपसे जल्दी अगले video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय एंड।